Good morning students welcome to your Hindi lecture आप सभी ने हिंदी की वर्कबुक निकाली? वेरी गुड हिंदी के वर्कबुक में आप सभी को पेज नंबर निकालना है फोर्टी एट निकाला आप सबने forty eight page number very good forty eight page पे हमारे पाठ का नाम है यातायात के साधन। पाठ का नाम मेरे पीछे बोलो। यातायात के साधन। यातायात यानी क्या? कौन बताएगा यातायात? यातायात यानी जिससे हम एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं, उसको बोलते हैं यातायात। हम एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं, उसको बोलते हैं यातायात। यातायात के साधन। साधन यानी क्या? मीन्स। साधन यानी मीन्स। हम यातायात के लिए जिन साधनों का मतलब साधन यानी साइकिल, गाड़ी, स्कूटर, ट्रेन, एरोप्लेन जिसका इस्तेमाल करते हैं, उसको बोलते हैं साधन। यातायात के साधन मतलब हम एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए जिन साधनों का मतलब साइकिल, गाड़ी, ट्रेन जिसका इस्तेमाल करते हैं, उसको बोलते हैं साधन। हमारे यातायात के साधन यानी हम एक जगह से जिस दूसरी जगह जाने के लिए जिसका इस्तेमाल करते हैं, उसको बोलते हैं यातायात के साधन। इंग्लिश में उसको क्या बोलते हैं? ट्रांसपोर्ट। ट्रांसपोर्ट यानी हम एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए जिसका इस्तेमाल करते हैं, ट्रांसपोर्ट करते हैं, उसको बोलते हैं ट्रांसपोर्ट। क्या? ट्रांसपोर्ट, यातायात के साधन, ट्रांसपोर्ट। ओके, अंडरस्टैंड? यातायात के साधन, ट्रांसपोर्ट। ओके, सबने पेज नंबर फोर्टी एट निकाला है, पेंसिल हाथ में ली। तो आज हम जिन जिन साधनों का इस्तेमाल करते हैं, हमारे आने जाने के लिए हम जिस साधनों का इस्तेमाल करते हैं, उनके बारे में जानने वाले हैं। सबने हाथ में पेंसिल ली, रेडी हो सब लोग? वेरी गुड। तो अभी हम स्टार्ट करेंगे। चित्र देखकर नाम पहचानिए और लिखिए। चित्र देखकर नाम पहचानिए और लिखिए। हम चित्र देख रहे हैं, यस, तो हमें क्या करना है? चित्र देखकर जो यातायात के साधन है उनको पढ़ना है, उनको पहचानना है और यहाँ लाइंस दिए हैं उसमें उसका नाम लिखना है। इसको क्या बोलते हैं उनको वो नीचे हमें लिखना है और उसके बारे में हम जानकारी आज लेंगे। Ready? First one, first picture देखो सब लोग, फर्स्ट पिक्चर देखो।
दिखाई दे रहा है सबको फ़र्स्ट पिक्चर? ये क्या है दो? ये क्या है? ये है बैल। ये क्या है? बैल। बैल यानी ऑक्स। बैल यानी ऑक्स। ये है बैल। पीछे उसके क्या है? गाड़ी। तो ये हुई बैलगाड़ी। इसके ऊपर दो लोग बैठे हैं। एक इंसान बैलगाड़ी चला रहा है और एक बच्चा पीछे बैठा हुआ है। तो ये क्या है? बैलगाड़ी। क्या? बैलगाड़ी। बैलगाड़ी यानी बुलक कार्ट। बैलगाड़ी यानी बुलक कार्ट। बैलगाड़ी, बुलक कार्ट। बैलगाड़ी यानी बुलक कार्ट। बैलगाड़ी। लिखो यहाँ टू लाइंस में। बैलगाड़ी बैलगाड़ी। बैलगाड़ी का इस्तेमाल हम कहाँ करते हैं? ये बैलगाड़ी गाँव में बहुत दिखाई देती है। हम जहाँ गाँव में रहने जाते हैं ना तो गाँव में विलेज एरिया में बैलगाड़ी होती है, हमें दिखाई देती है। ओके, बैलगाड़ी अभी सिर्फ़ विलेज एरिया में ही दिखाई देती है। तो ये क्या है? बैलगाड़ी। क्या? बैलगाड़ी यानी बुलक्कार। इसके आगे दो बैल होते हैं और उन बैल के ऊपर गाड़ी रखी जाती है और बैल उनको खींच के हमें एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाते हैं। तो ये हुई बैलगाड़ी। क्या? बैलगाड़ी। नेक्स्ट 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 क्या है? ये क्या है? नेक्स्ट क्या दिखाई दे रहा है आपको? ये क्या है? ये है घोड़ा। ये क्या है? घोड़ा। घोड़ा यानी हॉर्स। घोड़ा यानी हॉर्स। हॉर्स पता है सबको? हॉर्स के पीछे क्या है? घोड़े के पीछे क्या है ये? ये है गाड़ी। इसमें एक इंसान बैठा हुआ है और वो घोड़े के गाड़ी को चला रहा है। तो ये है घोड़ा गाड़ी। क्या है ये? घोड़ा गाड़ी। ये है घोड़ा गाड़ी। घोड़ा गाड़ी यानी क्या?
घोड़ा गाड़ी यानी horse cart. Horse cart. Horse cart यानी घोड़ा गाड़ी। ये है हॉर्स कार्ट। ये है हॉर्स कार्ट, घोड़ा गाड़ी। इसके आगे घोड़ा होता है और घोड़े के पीछे ऐसे रस्सी से गाड़ी बांधी जाती है और घोड़ा इसको खींचकर लेकर जाता है हमें एक जगह से दूसरी जगह। तो ये है घोड़ा गाड़ी। क्या है ये? घोड़ा गाड़ी। हॉर्स कार्ट। क्या? हॉर्स कार्ट। लिखो यहाँ टू लाइंस पे घोड़ा गाड़ी। घोड़ा गाड़ी यानी हॉर्स कार्ट। क्या? हॉर्स कार्ट, घोड़ा गाड़ी। आपने देखी है घोड़ा गाड़ी? यस, पता है ना सबको घोड़ा गाड़ी? घोड़ा गाड़ी को इंग्लिश में बोलते हैं हॉर्स कार्ट। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्या है ये? ये क्या है? ये है नाव। क्या? नाव। ये पानी में होती है नाव। कहाँ होती है? पानी में। नाव को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? बोट। क्या? Boat. B O A T, boat. Boat यानी नाव। नाव भी एक ट्रांसपोर्ट का साधन है, यातायात का साधन है। हमें पानी में एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए नाव का इस्तेमाल करते हैं। हम पानी में एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए नाव का इस्तेमाल करते हैं। नाव छोटी होती है, ये बहुत बड़ी नहीं होती है, ये छोटी होती है। इसके लिए इसको बोलते हैं बोट। बोट यानी नाव। ये हमें पानी में एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए उपयोगी होती है। तो ये है नाव। नाव लिखो, नाव। नाव यानी बोट। नाव की यहाँ एक ऐसी डंडी होती है, ये ऐसी एक डंडी होती है, इससे जो नाव चलाता है वो नाव को पानी में आगे बढ़ाता है। ओके, इससे नाव को पानी में बढ़ाया जाता है। ओके, तो ये है नाव। नाव यानी बोट। नेक्स्ट देखो अभी ये क्या है? ये सबको मालूम होगा ये क्या है। ये बहुत जन के पास है, आप भी चलाते हो। ये क्या है? ये है साइकिल।
ये है साइकिल। ये क्या है? साइकिल। ये है साइकिल। साइकिल यानी क्या? साइकिल यानी क्या? इंग्लिश में क्या बोलते हैं साइकिल को? बाइसिकल। क्या? बाइसिकल। बाइसिकल यानी साइकिल। साइकिल के दो पहिए होते हैं। साइकिल के दो पहिए होते हैं और इसको एक जन ही चलाता है। कुछ साइकिल के पीछे बैठने के लिए कैरियर होता है, उसके पीछे उस साइकिल पे दो लोग जा सकते हैं। तो इसके पहिए कितने होते हैं? दो। ये है साइकिल। साइकिल से हम एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं। तो ये भी एक यूजफुल ट्रांसपोर्ट मीन है, यातायात का साधन है। ये है साइकिल। साइकिल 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 यानी बाइसिकल। क्या? बाइसिकल। ओके, लिखा बाइसिकल, साइकिल लिखा। ओके, नेक्स्ट। नेक्स्ट क्या है ये? ये क्या है? कौन बोलेगा ये क्या है? ये है स्कूटर। ये क्या है? स्कूटर। स्कूटर को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? बाइक। स्कूटर यानी बाइक। ये है स्कूटर। स्कूटर यानी बाइक। इस पे एक टाइम पे दो लोग ट्रैवल कर सकते हैं। स्कूटर पे एक टाइम पे दो लोग ट्रैवल कर सकते हैं, दो लोग जा सकते हैं। स्कूटर के दो पहिए होते हैं। ये है स्कूटर। स्कूटर यानी बाइक। यस, ये है स्कूटर। स्कूटर में चलने के लिए पेट्रोल डाला जाता है। स्कूटर के चलने के लिए उसमें पेट्रोल डाला जाता है। तो ये क्या है? स्कूटर। स्कूटर यानी बाइक। अभी लिखो स्कूटर। स्कूटर। स्कूटर यानी बाइक। स्कूटर। स्कूटर यानी बाइक। नेक्स्ट क्या है ये? ये है ऑटो रिक्शा। ये क्या है? Auto rickshaw.
ऑटो रिक्शा इसके ऑटो रिक्शा के कितने पहिए होते हैं? तीन पहिए होते हैं ऑटो रिक्शा के। तीन पहिए होते हैं। ये है ऑटो रिक्शा। ऑटो रिक्शा के टोटल तीन पहिए होते हैं। इसमें एक टाइम पे चार लोग ट्रैवल कर सकते हैं। एक टाइम पे चार लोग ट्रैवल कर सकते हैं। ऑटो रिक्शा में थ्री लोग, तीन लोग पीछे बैठ सकते हैं और एक जन आगे बैठकर उसको चलाता है। तो टोटल चार लोग ऑटो रिक्शा में ट्रैवल कर सकते हैं। तीन लोग पीछे बैठ सकते हैं और एक आगे चला सकता है। तो टोटल चार लोग एक टाइम पे ऑटो रिक्शा से ट्रैवल करते हैं। ऑटो रिक्शा लिखो सब लोग। ऑटो रिक्शा। ऑटो रिक्शा ये है ऑटो रिक्शा। नेक्स्ट नेक्स्ट क्या है ये? ये क्या है? ये देखिए आपने कभी। ये है जीप। ये क्या है? जीप। ये है जीप। जीप लिखो सब लोग जीप। जीप जीप। जीप के चार पहिए होते हैं और इसमें एक टाइम पे पाँच से ज़्यादा लोग ट्रैवल कर सकते हैं। दो लोग आगे बैठ सकते हैं, तीन लोग पीछे और उसके पीछे दो। पाँच से सात लोग एक टाइम पे इसमें से ट्रैवल कर सकते हैं, एक जगह से दूसरी जगह जा सकते हैं। तो ये है जीप। ये क्या है? जीप। ये है जीप। ओके, जीप यानी इंग्लिश में भी इसको बोलते हैं जीप। नेक्स्ट क्या है ये? ये है बस। ये क्या है? बस। बस यानी क्या? बस पता है ना आप सबको? बस से आप ट्रैवल कर सकते हो? यस, ये एक लोकल ट्रांसपोर्ट है, ट्रांसपोर्ट का साधन है। बस में एक जगह एक टाइम पे बहुत सारे लोग ट्रैवल करते हैं। ओके, हमारे यहाँ हम बहुत से लोग बस से ट्रैवल करते हैं और ये बहुत चीप यानी सस्ता साधन है। बस एकदम चीप यानी सस्ता साधन है। ओके, तो ये है बस। ये है बस। बस यानी क्या? बस यानी क्या?
जिससे हम ट्रैवल करते हैं, एक से जगह दूसरी जगह जाने के लिए इस्तेमाल करते हैं। तो ये है बस। इसमें से बहुत सारे लोग एक टाइम पे ट्रैवल कर सकते हैं। लिखो बस बस बस। क्या? बस। नेक्स्ट क्या है ये? नेक्स्ट है हेलीकॉप्टर। क्या है ये? हेलीकॉप्टर। हेलीकॉप्टर कहाँ उड़ता है? ये आकाश में उड़ता है। हेलीकॉप्टर आकाश में उड़ता है। ये एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। हवाई तरीके से एक जगह पे से हवा में से मतलब उड़ के हम हेलीकॉप्टर में से ट्रैवल कर सकते हैं, एक जगह से दूसरी जगह जा सकते हैं। इसमें बहुत से लोग ट्रैवल करते हैं, ये हवा में उड़ता है। तो ये है हेलीकॉप्टर। क्या? हेलीकॉप्टर हेलीकॉप्टर, ये है हेलीकॉप्टर। नेक्स्ट नेक्स्ट क्या है ये? ये क्या है? ये है जहाज़। ये क्या है? जहाज़। जहाज़ यानी शीप। जहाज़ यानी शीप। ये है नाव। नाव यानी बोट। ये बहुत छोटी होती है। ये है जहाज़। जहाज़ यानी शिप। ये बहुत बड़ी होती है। इसमें से एक टाइम पे बहुत सारे लोग ट्रैवल कर सकते हैं और ये पानी में चलती है। पानी में से एक जगह पे से दूसरी जगह जाने के लिए जहाज़ का इस्तेमाल किया जाता है। जहाज़ यानी शिप। जहाज़ से हमें एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए टाइम बहुत लगता है। ये जहाज़ पानी में से ट्रैवल करना बहुत स्लो होता है। ओके? तो जहाज़ से एक दूसरे एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए बहुत टाइम लगता है। तो ये है जहाज़। ये क्या है? जहाज़। नेक्स्ट क्या है? नेक्स्ट है हवाई जहाज़। क्या? हवाई जहाज़। हवाई जहाज़ यानी एरोप्लेन। हवाई जहाज़ यानी एरोप्लेन। इससे हम एक देश में से दूसरे देश, हमारे कंट्री में भी हवा के माध्यम से ट्रैवल कर सकते हैं। ये बहुत फास्टेस्ट मोड है, फास्टेस्ट मोड है ट्रांसपोर्ट का। इससे हम कम टाइम में एक दूसरे, एक जगह से दूसरी जगह जा सकते हैं। बहुत कम टाइम में हम एक जगह से दूसरी जगह जा सकते हैं। लिखो सब लोग, हवाई जहाज़। हवाई जहाज़ यानी एरोप्लेन। हवाई जहाज़ यानी एरोप्लेन। नेक्स्ट क्या है ये? ये है रेलगाड़ी। क्या है ये? रेलगाड़ी। रेलगाड़ी यानी ट्रेन। रेलगाड़ी यानी ट्रेन। ट्रेन, ट्रेन के रेलवे स्टेशन होते हैं, उस पे ट्रेन रुकती है। इसके टोटल बारह डब्बे नहीं तो नौ डब्बे होते हैं। नौ और बारह डब्बे होते हैं। कुछ ट्रेन के नौ, कुछ ट्रेन के बारह डब्बे होते हैं। इसमें बहुत सारे लोग ट्रैवल करते हैं। एक टाइम पे बहुत सारे लोग इसमें ट्रैवल करते हैं। ये है रेलगाड़ी। क्या? रेलगाड़ी। इसके टिकट्स बहुत सस्ते होते हैं, ये महँगे नहीं होते हैं। रेलगाड़ी यानी हम कम पैसे में एक जगह से दूसरी जगह जा सकते हैं। रेलगाड़ी यानी ट्रेन। रेलगाड़ी यानी train. Next, next page, page number forty nine. ये क्या है? ये सबको पता है ये क्या है? ये है गाड़ी। गाड़ी यानी कार। गाड़ी यानी कार। ये है गाड़ी। गाड़ी यानी कार। इसके चार पहिए होते हैं और एक टाइम पे चार लोग इसमें से ट्रैवल करते हैं। चार से पांच लोग इससे ट्रैवल करते हैं। इसको बोलते हैं गाड़ी। गाड़ी यानी कार। लिखो गाड़ी। गाड़ी। गाड़ी यानी कार। ये क्या है? ये है ऑटो रिक्शा। ये क्या है? ऑटो रिक्शा। ये हमने यहाँ पढ़ा था ऑटो रिक्शा के बारे में। यस, तो फिर से हमें दिया है ऑटो रिक्शा। लिखो सब लोग रिक्शा। रिक्शा से हम ट्रैवल करते हैं एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए और एक टाइम पे चार लोग इसमें से जा सकते हैं। एक जो चलाता है और तीन लोग पीछे बैठ सकते हैं। तो ये है ऑटो रिक्शा। तो समझा आप सबको?
बैलगाड़ी यानी बुलक कार्ट, घोड़ा गाड़ी यानी हॉर्स कार्ट, नाव यानी बोट, साइकिल यानी बाइसिकल, स्कूटर यानी बाइक। ये है ऑटो रिक्शा, ये है जीप, ये है बस, ये है हेलीकॉप्टर, ये है जहाज़ जहाज़ यानी शिप, हवाई जहाज़ हवाई जहाज़ यानी एरोप्लेन, ये है रेलगाड़ी रेलगाड़ी यानी ट्रेन, ये है गाड़ी गाड़ी यानी कार, और ये है ऑटो रिक्शा। समझा सबको? आप सबको नोटबुक में, वर्कबुक में ये कंप्लीट करना है और नोटबुक में चैप्टर का नाम लिख के सिर्फ़ नाम थ्री थ्री टाइम्स लिखने हैं। नाम थ्री थ्री टाइम्स आप सभी को लिखने हैं, ओके? ये आपका होमवर्क है।